खुशहाली के लिए योग। योग नमस्कार। योग नमस्कार अपने आप में एक शक्तिशाली प्रणाली है। यह रीढ़ की कमर वाले हिस्से को जबरदस्त तरीके से सक्रिय करता है। रीढ़ के साथ की मांसपेशियों को मजबूत बनाते हुए उसे इस तरह सुदृढ़ करता है कि उम्र बढ़ने के साथ रीढ़ कमजोर ना हो। रीढ़ में कमजोरी आने से तंत्रिकाओं में चुभन होती है। अगर पहले से नुकसान शुरू हो चुका है तो योग नमस्कार से आप अपनी रीढ़ को फिर से दुरुस्त कर सकते हैं। इसका पूरे शरीर पर चहुंमुखी असर होता है। योग नमस्कार अपने आप में एक बहुत सरल और संपूर्ण प्रक्रिया है।
योग नमस्कार का अभ्यास सात वर्ष या उससे ज्यादा उम्र वाला कोई भी व्यक्ति कर सकता है। योग नमस्कार का अभ्यास करने के लिए आपको हल्के पेट होना चाहिए। इसका मतलब है कि खाना खाने के बाद आप करीब डेढ़ घंटा रुकें। यह पक्का करें कि आप सब कुछ धीरे-धीरे और आराम से निर्देशों के साथ तालमेल में करते हैं। अगर आप किसी पुरानी बीमारी से पीड़ित हैं या आपको हृदय की समस्या है तो इस अभ्यास को करने से पहले किसी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर आपको कोई भी दर्द या परेशानी महसूस हो तो रुक जाएं और डॉक्टर से सलाह लें। जिनको हर्निया है या वो महिलाएं जो गर्भावस्था के तीसरे या चौथे महीने में हैं, वे योग नमस्कार का अभ्यास न करें। पांचवें महीने में और उसके बाद गर्भवती महिलाएं यह अभ्यास तब तक जारी रख सकती हैं जब तक यह आरामदायक हो। अब हम योग नमस्कार सीखेंगे। इस अभ्यास में सात चरण हैं। वो एक पूरे चक्र का प्रदर्शन करके दिखाएंगे। कृपया ध्यान दें। अपने पैरों को आरामदायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरेलल रखकर खड़े हो जाएं। आंखें खुली। अपने सामने एक बिंदु पर ध्यान केंद्रित करें। जब आपका ध्यान स्थिर हो जाए तब अपने हाथों को अपनी छाती के सामने नमस्कार की स्थिति में ले आएं। यह शुरुआती स्थिति है। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे की ओर लाएं, जिससे कि आपकी हथेलियों का निचला हिस्सा आपकी गर्दन के पीछे आ जाए। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे ऊपर ले जाएं। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती के आगे नीचे की ओर ले जाएं। यह पहला चरण है। आप इसे दो बार और करें। दूसरा चरण, सांस बाहर छोड़ते हुए अपने गले के गड्ढे से आवाज निकालें।
तीसरा चरण, हर समय उंगलियाँ साथ में और सीधे ऊपर की दिशा में होनी चाहिए, तब भी जब आप अपने हाथों को अपनी गर्दन के पीछे ले जाएँ। अपने हाथों को ऊपर ले जाते समय सांस पूरी तरह से अंदर लें। जब आप हाथों को नीचे ले जाएँ, सांस को आवाज के साथ पूरी तरह से बाहर छोड़ना है। यह तीन बार करने के बाद आपको सीधा नीचे बैठ जाना है। चौथा चरण, सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को ऊपर ले जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए हाथों को नीचे गर्दन के पीछे ले जाएँ। सांस अंदर लेते हुए हाथों को ऊपर ले जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए हाथों को अपनी छाती के सामने नीचे की ओर ले आएँ। इसके बाद सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें। उंगलियाँ बाहर की दिशा में होनी चाहिए। सांस बाहर छोड़ते हुए आवाज निकालते हुए अपने हाथों को अपनी छाती की ओर ले आएँ। यह तीन बार करें। पांचवा चरण, सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को ऊपर ले जाएँ और सांस बाहर छोड़ते हुए हाथों को अपनी गर्दन के पीछे नीचे ले जाएँ। सांस अंदर लेते हुए ऊपर, सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी छाती के सामने नीचे। सांस अंदर लेते हुए सीधा अपने सामने की ओर, सांस बाहर छोड़ते हुए वापस अपनी छाती की ओर। एक बार फिर से छठवां चरण, सांस अंदर लें, हाथ ऊपर, सांस बाहर छोड़ें, नीचे, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर छोड़ें, नीचे, सांस अंदर लें, हाथ सीधे बाहर, सांस बाहर छोड़ें, हाथ छाती की ओर। अब सातवां चरण, सांस अंदर लेते हुए हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें। अपने घुटनों को जमीन से लगा दें। आगे झुकें और अपने माथे को जमीन से लगा दें। अपनी बाहों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ। अपनी हथेलियों को जमीन से लगा दें। अपने हाथों को इस तरह जोड़ें कि आपके अंगूठे और पहली उंगली एक त्रिकोण बनाते हुए एक दूसरे से छू रहे हों। आपकी कोहनियां थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए। यह बालासन है। यहाँ पर तब तक रुकें जब तक आपकी साँसें स्थिर न हो जाएँ या फिर कम से कम दो मिनट तक रुकें। फिर धीरे से खड़े हो जाएँ और शुरुआती स्थिति में वापस आ जाएँ। यह योग नमस्कार का एक चक्र है। हम सभी साथ में योग नमस्कार के एक चक्र का अभ्यास करेंगे। कृपया खड़े हो जाएँ।
अपने पैरों को आरामदायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरेलल रखकर खड़े हो जाएँ। आँखें खुली, अपने सामने एक बिंदु पर ध्यान केंद्रित करें। जब आपका ध्यान स्थिर हो जाए, तब अपने हाथों को अपनी छाती के सामने नमस्कार की स्थिति में ले आएँ। यह शुरुआती स्थिति है, पहला चरण। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ। आवाज के साथ सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे सिर के पीछे की ओर लाएँ। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे ऊपर ले जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती के आगे नीचे की ओर ले जाएँ। इसे दो बार और करें। दूसरा चरण, सांस पूरी तरह से अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ। सांस पूरी तरह से बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे की ओर लाएँ। सांस अंदर लेते हुए हाथ ऊपर, सांस बाहर छोड़ते हुए हाथ छाती तक नीचे। तीसरा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे, सिर के पीछे। सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ छाती तक नीचे। अब सीधे नीचे बैठ जाइए। अगर आपको कुशन की ज़रूरत हो तो आप उसे सहारे के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। आपका ध्यान आपके बिल्कुल सामने एक बिंदु पर केंद्रित होना चाहिए। चौथा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे। इसके बाद सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती की ओर ले आएँ। हम यह दो बार और करेंगे। पांचवा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे। अपना सिर सीधा रखें। सांस अंदर, ऊपर, सांस बाहर, नीचे। सांस अंदर, सीधा अपने सामने की ओर। सांस बाहर, वापस अपनी छाती की ओर। छठवां चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर।
सांस बाहर, हाथ नीचे। सांस अंदर, हाथ ऊपर। सांस बाहर, हाथ नीचे, छाती तक। सांस अंदर, हाथ सीधे बाहर। सांस बाहर, वापस छाती की ओर। सातवां चरण, सांस अंदर लेते हुए हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें, अपने घुटनों को जमीन से लगा दें, आगे झुकें और अपने माथे को जमीन से लगा दें। पैर की अंगुलियों को पीछे की ओर ले जाइए। शरीर आपके टखनों पर बैठा होना चाहिए। अपनी बाहों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ, अपनी हथेलियों को जमीन से लगा दें। अपने हाथों को इस तरह जोड़ें कि आपके अंगूठे और पहली उंगली एक त्रिकोण बनाते हुए एक दूसरे को छू रहे हों। आपकी कोहनियां थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए। बालासन में तब तक रुकें जब तक कि आपकी साँसें स्थिर ना हो जाएँ। फिर धीरे से खड़े हो जाएँ और शुरुआती स्थिति में वापस आ जाएँ। पूरा होने के बाद आप आराम से बैठ सकते हैं। हम कुछ परिवर्तनों व सुधारों को देखेंगे। अगर आपको बैठने में परेशानी हो रही हो तो आप अपनी एड़ियों के नीचे आधा या एक इंच मोटा सहारा रख सकते हैं और फिर बैठ सकते हैं। यह ध्यान रखें कि आपके पैर अब भी एक दूसरे से समानांतर या पैरेलल हैं। अपनी हथेलियों को सिर के पीछे ले जाते समय इस बात का ध्यान रखें कि हथेलियाँ पीछे की ओर न मुड़ें, उंगलियाँ सीधे ऊपर की ओर होनी चाहिए। सिर नीचे की ओर झुक सकता है, सिर सीधा होना चाहिए। हाथों को बहुत जल्दी और बिना ध्यान दिए ऊपर नीचे न ले जाएँ। ऊपर और नीचे जाते समय बाहों में थोड़ा सा खिंचाव होना चाहिए। अब इन सुधारों को ध्यान में रखते हुए हम सभी साथ में योग नमस्कार के एक चक्र का अभ्यास करेंगे। कृपया खड़े हो जाएँ। अपने पैरों को आरामदायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरेलल रखकर खड़े हो जाएँ। आप में से जिन लोगों को नीचे बैठते समय सहारे के लिए कुशन की आवश्यकता है, आप इसे अपने पैरों के ठीक पीछे रख सकते हैं। और जब आप चौथे चरण पर पहुँचते हैं तो आप एक कदम पीछे जाकर कुशन पर चढ़ सकते हैं और नीचे बैठते समय इसका सहारे के रूप में उपयोग कर सकते हैं। आँखें खुली, अपने सामने एक बिंदु पर ध्यान केंद्रित करें। जब आपका ध्यान स्थिर हो जाए, तब अपने हाथों को अपनी छाती के सामने नमस्कार की स्थिति में ले आएँ। यह शुरुआती स्थिति है, पहला चरण। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ।
आवाज के साथ सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे सिर के पीछे की ओर लाएं। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे ऊपर ले जाएं। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती के आगे नीचे की ओर ले जाएं। इसे दो बार और करें। दूसरा चरण, सांस पूरी तरह से अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर ले जाएं। सांस पूरी तरह से बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे की ओर लाएं। सांस अंदर लेते हुए हाथ ऊपर, सांस बाहर छोड़ते हुए हाथ छाती तक नीचे। तीसरा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे, सिर के पीछे। सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ छाती तक नीचे। अब सीधे नीचे बैठ जाइए। अगर आपको कुशन की ज़रूरत हो तो आप उसे सहारे के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। आपका ध्यान आपके बिल्कुल सामने एक बिंदु पर केंद्रित होना चाहिए। चौथा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे। इसके बाद सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती की ओर ले आएं। हम यह दो बार और करेंगे। पांचवा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे। अपना सिर सीधा रखें। सांस अंदर, ऊपर, सांस बाहर, नीचे। सांस अंदर, सीधा अपने सामने की ओर। सांस बाहर, वापस अपनी छाती की ओर। छठवां चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे। सांस अंदर, हाथ ऊपर, सांस बाहर, हाथ नीचे, छाती तक। सांस अंदर, हाथ सीधे बाहर, सांस बाहर, वापस छाती की ओर। सातवां चरण, सांस अंदर लेते हुए हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें, अपने घुटनों को जमीन से लगा दें।
आगे झुकें और अपने माथे को ज़मीन से लगा दें। पैर की अंगुलियों को पीछे की ओर ले जाइए। शरीर आपके टखनों पर बैठा होना चाहिए। अपनी बाहों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ। अपनी हथेलियों को ज़मीन से लगा दें। अपने हाथों को इस तरह जोड़ें कि आपके अंगूठे और पहली उंगली एक त्रिकोण बनाते हुए एक दूसरे को छू रहे हों। आपकी कोहनियाँ थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए। बालासन में तब तक रुकें जब तक कि आपकी साँसें स्थिर ना हो जाएँ। फिर धीरे से खड़े हो जाएँ और शुरुआती स्थिति में वापस आ जाएँ। पूरा होने के बाद आप आराम से बैठ सकते हैं। जब आप नियमित रूप से योग नमस्कार का खुद ही अभ्यास करते हैं तो बेहतर नतीजों के लिए केवल एक बार करने के बजाय आप योग नमस्कार के तीन चक्र कर सकते हैं।